आप सभी लोग जानते हैं कि कार्ड पेमेंट अगेन लाइव हो चुका है, जिससे कि अब हम ओ को Purchase कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम प्रोसेस को समझने वाले हैं कि किस प्रकार से हम ओ को Purchase कर सकते हैं, क्योंकि प्रोसेस में थोड़ा सा चेंजेस हुआ है। उम्मीद है कि काफ़ी लोग अच्छे से समझ गए होंगे। जो लोग समझ गए अच्छी बात है, जो लोग नहीं समझ पाए हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग अच्छे से समझ जाएंगे और बहुत ही आसानी से आप ओकन को Purchase कर पाएंगे। ओकन को Purchase करना बहुत ही आसान है, सिंपल सा प्रोसेस है। इसके लिए अपना इकोसिस्टम लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद मार्केट प्लेस में आपको जाना है। मार्केट प्लेस में जाने के बाद सिंपली आपको ओ के लिए गेट इट नाउ पे क्लिक करना है और गेट इट नाउ पर क्लिक करते ही सब्सक्राइब करने का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। उस पेज को स्क्रॉल करके सब्सक्राइब पर क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही आपके सामने ऑर्डर समरी का पेज ओपन होगा, जहां पर ओ के सब्सक्रिप्शन का डिटेल्स आपको दिख जाएगा। उस डिटेल को आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। समझने के बाद नीचे आपको पेमेंट मेथड मिल जाएगा क्रिप्टो का एंड कार्ड का, जिसके थ्रू आपको करना है उसको सेलेक्ट कीजिए। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको कंफर्म ऑर्डर पर क्लिक करना। क्लिक करते ही एक नया पेज आपके सामने ओपन होगा, वहां पर लिखा रहेगा कंटिन्यू टू पे। तो सिंपली आपको कंटिन्यू टू पे पर क्लिक कर देना। क्लिक करते ही आपके सामने पेमेंट पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको अपने कार्ड का डिटेल्स इंटर करना है। और कार्ड के डिटेल्स में सबसे पहले आपको कार्ड का नंबर इंटर करना है। इसके बाद आपको कार्ड का एक्सपायरी डेट जो होता है, एक्सपायरेशन डेट, उसे इंटर करना है। इसके बाद कार्ड के बैक साइड में जो सीवीवी नंबर होता है उसे इंटर करना है। इसके बाद कार्ड होल्डर नेम इंटर करना है। इसके बाद और भी डिटेल्स आपको इंटर करना है, जैसे कि कार्ड होल्डर का एड्रेस क्या है, एड्रेस आपको वहां पर इंटर करना है। सिटी क्या है कार्ड होल्डर का, वो इंटर करना है। जिप कोड, यानी कि इंडिया में हम पिन कोड यूज़ करते हैं, तो जहां पर जिप कोड का ऑप्शन है वहां पर आप अपना पिन कोड यूज़ कर सकते हैं। पिन कोड आप सभी को अच्छे से पता होगा, आपके आधार कार्ड में आपको मिल जाएगा फ्रेंड्स पिन कोड। इसके बाद कंट्री, यानी कि कार्ड होल्डर का कंट्री कौन सा है वो इंटर करना है। स्टेट कौन सा है वो इंटर करना है। यहाँ पर कुछ लोग कंफ्यूज हैं कि सूरज जी यहाँ पर कार्ड होल्डर के डिटेल को इंटर करना या फिर ओएस प्रोफाइल में से कुछ डिटेल्स को यहाँ पर इंटर करना है। मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि उस समय आप पेमेंट पेज पर होंगे तो वहाँ पर आपको कार्ड होल्डर्स के ही डिटेल को इंटर करना है, ओएस प्रोफाइल का कोई भी डिटेल इंटर नहीं करना है। अगेन रिपीट करता हूँ, जैसे कि कार्ड का नंबर, कार्ड का expiry date, CVV number, card holder name, card holder का address, city, pin code, country, state, ये सब कुछ इंटर करना है। इंटर करने के बाद नीचे आपको दो छोटे चेक बॉक्स दिखाई देंगे, एक ऑलरेडी सिलेक्टेड होगा, दूसरा सेलेक्ट नहीं होगा, तो उसको क्लिक करने की ज़रूरत भी नहीं है। सिंपली आपको पे पर क्लिक कर देना है। पे पर क्लिक करते ही आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर आपके बैंक से यानी कि आपके बैंक अकाउंट से जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगा या फिर मोबाइल नंबर होगा तो उस पर ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को आप नोट कीजिए, कॉपी कीजिए। कॉपी करने के बाद आप यहाँ पर इंटर कीजिए। ओटीपी इंटर करने के बाद सिंपली आपको सबमिट पर क्लिक कर देना। सबमिट पर क्लिक करते ही प्रोसेस होगा। इस बीच आपको सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपको पर्सनली कुछ नहीं करना है, जस्ट वेट करना है, कुछ सेकंड या फिर एक मिनट आपको वेट करना है। ओटीपी इंटर करके सबमिट पर क्लिक करने के बाद सारा प्रोसेस ऑटोमेटिक होगा। आपके बैंक अकाउंट से जो पैसा डिडक्ट होना है वो भी डिडक्ट होगा। डिडक्ट होने के बाद आपके सामने ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल का पेज भी आ जाएगा। वहां पर भी आपको कुछ नहीं करना, वो ऑटोमेटिक आगे बढ़ेगा। आगे बढ़ने के बाद आपके सामने बिल समरी का पेज ओपन हो जाएगा, यानी कि ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल होने के बाद बिल समरी का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। और अगर आप इनवॉइस को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इनवॉइस को डाउनलोड करने के लिए वहां पर आपको सी बिल समरी का ऑप्शन मिल जाएगा, जिस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही इनवॉइस का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। वहां पर डाउनलोड करने का ऑप्शन होगा, डाउनलोड पर क्लिक करते ही आपका इनवॉइस डाउनलोड हो जाएगा, जिसे आप बाद में चेक भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इनवॉइस में आपको कंप्लीट डिटेल मिल जाएगा, जो आपने Purchase किया है उसका पूरा डिटेल आपको वहाँ पर मिल जाएगा। तो इस प्रकार प्रोसेस को फॉलो करके आप बहुत ही आसानी से ओकन को Purchase कर सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। लास्ट में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि अगर ओकन Purchase करते समय, यानी कि जब आप कार्ड का डिटेल इंटर करें तो सब कुछ इंटर करने के बाद पे नाउ पर क्लिक करने के बाद अगर आपके सामने कुछ एरर आता है तो एरर आने के बाद एक घंटे बाद आप ट्राई कीजिए, राइट। अगर तब भी एरर आ जाता है तो तीसरी बार ट्राई करने के लिए फिर आप एक घंटे का गैप दीजिए। और अगर आपको तीन बार एरर आ जाता है पेमेंट करते समय, यानी कि ओकन को Purchase करते समय, तो आपको 24 घंटे के लिए वेट करना है और 24 घंटे के बाद ही आपको दोबारा ट्राई करना है। तो इन सभी प्रोसेस को फॉलो करके आप बहुत ही आसानी से ओकन को Purchase कर सकते हैं। उम्मीद है कि अब आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। कुछ लोगों का मेरे पास मैसेज आ रहा है कि सूरज जी ओकन Purchase करना चाहिए या फिर नहीं। मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, ये आपका बिजनेस है तो ये आपका अपना विचार होना चाहिए, आपकी अपनी प्लानिंग होनी चाहिए कि आपको क्या करना है, कैसे करना है, राइट। तो आप खुद सोचिए, समझिए, आपको ONPASSIve समझ में आ रही होगी, इसकी वैल्यू समझ में आ रही होगी, तो कब करना है, कैसे करना है, ये आपका अपना विचार होना चाहिए। अगर आप ट्रैफिक डिस्ट्रीब्यूशन के फर्स्ट वेव का पार्ट बनना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप ओकन को Purchase कीजिए और फर्स्ट वेव का पार्ट बन जाइए फ्रेंड्स। उम्मीद है कि ये सभी पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे एंड ये वीडियो भी आपको इन्फॉर्मेटिव जरूर लगी होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।